हेलो, क्वेश्चन क्या कहता है कि in triangle A B C D and E are the mid points of sides B C and A C respectively. If AD is equal to 10.8 centimeter, BE is equal to 14.4 centimeter and AD and BE intersect at G at a right angle triangle. Okay, right angle, sorry, right angle. Then the area in centimeter square of ABC. ABC का area निकालना है। सबसे पहले तो ABC triangle बनाएंगे हम लोग। यहाँ पर ये आपका ट्रायंगल ABC हो गया, ठीक है, ये ट्रायंगल आपका ABC हो गया। यहाँ पर हम लोग लिख लेंगे ABC, ये ट्रायंगल हो गया आपकी। ओके, उसके बाद क्या कर रहा है, D and E are the mid points of side BC और AC। Side BC पर है आपका D मिड पॉइंट और AC पर है आपका E मिड पॉइंट्स, ठीक है, BC पर है D और AC पर है E mid point. Okay, and then after AD, AD को ज्वाइन करना है यहाँ पे, ये हो गया आपका AD और ये आपका हो गया क्या BE, और दोनों का लेंथ भी दे रखा हमें। AD का लेंथ है 10.8 सेंटीमीटर और BE का जो लेंथ है वो 14.4 सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद AD और BE intersect करता है पॉइंट G पर, यानी इंटरसेक्शन पॉइंट को हम G से रिप्रेजेंट करेंगे और right angle बनाता है, ये right angle बनाता है। तो हमसे पूछ रहा है कि area निकालना है ABC का। एक बात ध्यान रखिएगा, यहाँ पर एक और ट्रायंगल हम बनाकर समझने की कोशिश करते हैं। ये मान के चले कि ABC है और इसकी मिड पॉइंट हो गई है 3, ठीक है, और मिड पॉइंट से हम लोग क्या करते हैं, मीडियन ड्रॉ करते हैं। ये आपकी एक मीडियन हो गई, ये आपकी सॉरी ये आपकी दूसरी मीडियम हो गई और ये आपकी तीसरी मीडियन हो गई। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि एक ट्रायंगल है जो कि कितने छोटे छोटे ट्रायंगल्स में बढ़ चुका है, तो छः ट्रायंगल में बटा है, 1 2 3 4 5 6, यानी कि कुल छः ट्रायंगल में बढ़ चुका है। और ये जो छः ट्रायंगल्स है, छः पार्ट्स है, उन सभी छः पार्ट्स ट्रायंगल की इक्वल area होगा, यानी उसकी सभी की area जो होगी वो बराबर होगी। और एक और ख़ास बात ये होगी कि ये सभी मीडियन जो है, सभी मीडियन वो दो एक के अनुपात में बटेगा, सभी मीडियन दो एक के अनुपात में बटेगा, ये भी दो एक के अनुपात में और ये भी दो एक के अनुपात में, यानी कि ये जो रेशियो होगा दो एक का हो जाएगा। ये बात क्लियर है, यहाँ भी आप लिख सकते हो दो एक का ये रेशियो हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए यहाँ पर कि हमें ट्रायंगल ABC का area निकालना है। तो यहाँ पर एक ट्रायंगल बन रहा है आपका ए जी बी, ये आपकी एक ट्रायंगल है A B G, A B G एक ट्रायंगल। इस ट्रायंगल का अगर हम area निकाल लें तो बाकी पूरे बड़े ABC ट्रायंगल का भी area निकल जाएगा। कैसे निकलेगा, क्योंकि ए बी जी एक right angle triangle, ध्यान से देखिए ए जी बी, ए जी मतलब जी पर right angle बना रहा है, तो A G B right angle triangle है। और right angle triangle का फॉर्मूला बहुत सिंपल होता है, one upon two into base into height, ठीक है, half into base into height, बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला होता है। तो हम लोग को ए जी का लेंथ और बी जी का लेंथ अगर पता रहे तो हम लोग आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग यही करते हैं। तो ए जी का लेंथ अगर निकालना हो, ए जी का लेंथ अगर निकालना हो तो हम लोग निकाल सकते हैं कैसे, ए जी इक्वल टू लिख सकते हैं, ए जी इक्वल टू लिख सकते हैं two upon three A D, two upon three A D. अब ध्यान से समझिएगा कि ये जो ए डी है ये आपका टोटली, ये आपका AD है, ठीक है, ये मीडियन है, ये मीडियन AD है, इसका दो भाग यहाँ है और एक भाग यहाँ है, यानी AG दो भाग है और एक भाग आपका GD है। ये तीन भाग है टोटल, टोटल तीन भाग है। तो ये टोटल तीन भाग है, यानी कि टोटल की जो लेंथ है, यानी AD की लेंथ है 10.8 सेंटीमीटर, टोटल तीन भाग है, तीन से भाग कर और उसका हमें दो भाग निकालना है तो दो रखेंगे, तो ये दो एक के अनुपात में बटा हुआ है, तो हम लोग लिख सकते हैं दो बटे तीन AD, यानी कि कुल AD का दो बटे तीन हमें निकालना है, कुल तीन था तो तीन में से दो भाग अगर निकाल लेते तो AG के बराबर हो जाएगा, तो हमें बस AG चाहिए। उसी प्रकार से हम लोग BG निकाल सकते हैं, BG is equal to दो बटे तीन हम लोग लिख सकते हैं BE, दो बटे तीन BE लिख सकते हैं। अब बहुत ही सिंपल सा हो जाता है कि AG is equal to आप लिख सकते हो दो बटे तीन, AD की वैल्यू है 10.8 सेंटीमीटर, ठीक है। उसी प्रकार से इसको हम भागा दे देते हैं, तीन तीन नौ, तीन छः अठारह, यानी कि ये आपका आ जाएगा, दुगना कर देंगे फिर, ठीक है ना, तो तीन तीन नौ और तीन छः अठारह, और दुगना करेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन दूना छः, यानी कि 7.2 सेंटीमीटर। उसी प्रकार से BG का भी वैल्यू हम लोग निकाल सकते हैं, BG का वैल्यू हो जाएगा दो बटे तीन इंटू BE की जो वैल्यू हो जाएगी वो 14.4 हो जाएगा, ठीक है। इसको हम लोग डिवाइड करते हैं तो तीन, तीन चौका बारह, ठीक है, और तीन छक अठारह, सॉरी तीन चौका बारह, दो और चार, तीन नौ आठ चौबीस, ठीक है, आठ बार में कटेगा ना, दो चार रिमेनिंग आंसर आठ बार में कटेगा, और फिर ये हो जाएगा nine point six centimetre. Okay, so AG का भी लेंथ निकल गया और BG का भी लेंथ निकल गया, यानी बेस और हाइट दोनों निकल चुका है, area निकाल सकते हैं हम लोग। तो area बराबर हो जाएगा आपका कितना, एक बटे दो गुने बेस इंटू हाइट, यानी बेस हो जाएगा 7.2 मान लेते हैं और हाइट को 9.6 मान लेते हैं। ओके, अब इसको आप कटा सकते हैं, कितना बार कटेगा, दो तिया छः और एक दो, दो छक्के बारह, तीन पॉइंट छः हो गया, तीन पॉइंट छः गुने नौ पॉइंट छः, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन कर लेते हैं, तीन पॉइंट छः गुने नौ पॉइंट छः, ठीक है, नौ पॉइंट छः, छः छः का छत्तीस हो जाएगा और छः तिया अठारह, अठारह तीन इक्कीस हो जाएगा, नौ पचे पैंतालीस, नौ छः का चौवन हो जाएगा, चौवन का चार, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस और पाँच बत्तीस, ठीक है। अब ये हो गया छः, ये हो गया पाँच, ठीक है, और ये हो गया आपका कितना, दो दो चार, और ये आपका कितना हो गया तीन, तो हो जाएगा चौंतीस पॉइंट पाँच छः, ठीक है। तो ये जो चौंतीस पॉइंट पाँच छः निकाले, ये तो केवल ए जी बी ट्रायंगल का area हुआ, ठीक है, यानी कि ट्रायंगल ए जी बी का area निकल गया चौंतीस पॉइंट पाँच छः सेंटीमीटर स्क्वायर। अब ध्यान से समझिए कि ये जो ट्रायंगल बनाया हुआ है, ये जो आपकी ट्रायंगल बनाई हुई है, इस ट्रायंगल में यहाँ पर आप देख सक-, देख सकते हैं A G B triangle, A G B triangle यही है। ए जी बी ट्रायंगल में कितने ट्रायंगल आ रहे हैं, दो छोटे ट्रायंगल आ रहे हैं। ए जी बी ट्रायंगल में दो छोटे ट्रायंगल आ रहा है, ठीक है। तो इसी प्रकार से यहाँ पर भी दो पेयर हम लोग ले लेंगे, यहाँ पर भी दो पेयर ले लेंगे।
तो हमने बताया कि सभी का एरिया इंडिविजुअली बराबर होगा, सभी का एरिया इंडिविजुअली बराबर होगा, ठीक है। तो अगर मान के चलिए कि एरिया सबका ए है तो ये टोटल मिला के टू ए हुआ, इसका एरिया टू ए हुआ, तो ये दो का एरिया भी टू ए होगा और ये दो का भी एरिया टू ए होगा, ठीक है। तो अगर ये टू ए हमें एक का एरिया पता है तो इसका और इसका भी एरिया हमें निकल जाएगा। कैसे निकलेगा, तीन गुना हो जाएगा, यानी इसका तीन गुना कर देंगे तो पूरा ये ट्रायंगल का एरिया निकलेगा। तो सिंपल सी बात है, या हम सपोज कर सकते हैं इसका एरिया एक्स है तो ये भी एक्स होगा और ये भी एक्स होगा, तो इसका तीन गुना करना है, यानी अगर इसका एरिया हमें निकल गया 34.56 है तो इसका तीन गुना होगा, क्योंकि एक ये पार्ट हो जाएगा, एक आपका ये पार्ट हो जाएगा ये वाला, और एक आपका ये वाला और एक ये, तो इसका निकल गया, इसका और निकालना यानी तीन गुना कर देंगे तो A S A B C triangle के एरिया निकल जाएगा। तो area of triangle A B C अगर निकालना हो तो हम लोग क्या करेंगे, तीन गुने चौंतीस पॉइंट पाँच छः करना है हमें, ठीक है। तीन छक अठारह, तीन पाँच पंद्रह, एक सोलह का छः, तीन चौका बारह, एक तेरह, तीन त्रि का नौ, नौ और एक दस, यानी कितना आ जाएगा एक सौ तीन पॉइंट छः आठ सेंटीमीटर स्क्वायर होगा, ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर होगा। तो एक सौ तीन पॉइंट छः आठ सेंटीमीटर स्क्वायर ट्रायंगल का एरिया निकल जाएगा। ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो करेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर ए, ओके। तो आशा करता हूँ कि आपको ये आ, समझ में आई होगी क्वेश्चन। धन्यवाद।